हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका एक और कमाल की नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको ADCA computer course की पूरी जानकारी देने वाले हैं। जैसे ADCA computer course में आपको क्या-क्या सिखाया जाता है, ADCA computer course कितने समय का होता है, ADCA computer course की फीस कितनी होती है, ADCA computer course करने के बाद आप जॉब कहां-कहां कर सकते हो, ADCA computer course करने के लिए आपके पास कितनी योग्यता होनी चाहिए, यानी कि आपको कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए, ADCA computer course करने के बाद आपको सैलरी कितनी मिलती है। यदि आप इन सब के बारे में जानना चाहते हैं डिटेल्स में तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको ADCA computer course की पूरी जानकारी देने वाले हैं। यदि आप जानना चाहते हैं इसके बारे में तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं राहुल कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल GSR Bajrang में। दोस्तों चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, पास में बेल आइकन दबा के ऑल पे जरूर क्लिक कर ले ताकि इस तरीके की और वीडियो बनाऊं सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ सके। तो आइए दोस्तों शुरू करते आज की वीडियो। तो दोस्तों आइए अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूं ADCA computer course की पूरी जानकारी के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको ये बताने वाला हूं, यदि आपको कंप्यूटर से संबंधित किसी भी प्रकार के नोट्स डाउनलोड करना चाहते हो या सिंपली आप एमसीक्यू वगैरह लगाना चाहते हो तो आपको हमारी वेबसाइट पे जाना हो। आइए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ। आपको हमारी वेबसाइट पर कंप्यूटर के जितने भी नोट्स होते हैं आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। जैसे ADCA computer course के नोट्स हो गए, टैली कोर्स के हो गए, एम एस वर्ड के, टाइपिंग के, जितने भी नोट्स होते हैं उनको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो आइए समय लेते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा ADCA computer course की पूरी जानकारी के बारे में। तो आपको क्या करना, आपको अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल में जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो उसमें आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है, या आपके पास जो ब्राउजर है आप सिंपल उसको ओपन कर सकते हो। मैंने सिंपल यहाँ पे क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना GSR Bajrang, ठीक है, हमारे चैनल का नाम लिखना होगा। जैसे आप लिखेंगे तो हमारी वेबसाइट इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगी G S R Bajrang seventy dot com, ठीक है। तो आपको सिंपली इसको पर यहाँ पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। दोस्तों जैसे ही आप ओपन करेंगे देख सकते हैं हमारी ये जो भी वेबसाइट है डेस्कटॉप मोड में यहाँ पे इनेबल हो जाएगी, ओपन हो जाएगी। यदि आपकी नहीं होती है तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा यहाँ पे थ्री डॉट, आपको सिंपली इसको पर यहाँ पे क्लिक करके और आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देख सकते हैं यहाँ पे डेस्कटॉप साइड है, यहाँ पे आपको टिक मिलेगा, इसको आपको टिक कर देना है। तो आपके यहाँ पे डेस्कटॉप मोड में यहाँ पे इनेबल हो जाएगी। तो मेरी यहाँ पे इनेबल हो चुकी है, ठीक है। अब दोस्तों आपको मैं दिखा देता हूँ आपको इस वेबसाइट पर क्या-क्या मिलेगा। जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ, मैं आपको दिखा दूँ, जैसे कंप्यूटर ऑल कोर्स, आप सिंपली इसको पर यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए computer course आपको मिल जाएगा। जितने भी आर्टिकल होते हैं M S Word, M S PowerPoint, Excel, Photoshop वगैरह जितने भी आर्टिकल होते हैं वो आपको यहाँ पे लिखे हुए मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे Tally Course. Tally Course में जितने भी चीज़ हमारी आती हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। computer एमसीक्यू, आपको यहाँ पे computer एमसीक्यू मिल जाएंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। जैसे यदि आप एम एस वर्ड के क्वेश्चन लगाना चाहते हैं वो आप लगा सकते हैं। आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिलेंगे, उसमें से आपको सिलेक्ट करना है कौन सा आंसर सही है। सभी के मिल जाएंगे, जैसे फोटोशॉप के मिल जाएंगे, एम एस एक्सेल के, सबके मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे, आपको ट्रिपल सी के भी मिल जाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको और भी चीज़ यहाँ पे बताने वाला हूँ। जैसे आपको यहाँ पे और चीज़ दिखाई देंगे, देख सकते हैं यहाँ पे tips and trick. Tips and trick के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कीबोर्ड के टिप्स एंड ट्रिक मिल जाएंगे, computer के टिप्स एंड ट्रिक मिल जाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे मान लो आपको computer के जितनी पीडीएफ होती है उनको आपको डाउनलोड करना बिल्कुल फ्री में, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे computer पीडीएफ, आपको इसी के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना। चलो मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैं इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करूंगा, देख सकते हैं मेरे सामने computer की जितनी भी पीडीएफ होंगी ना वो देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो जाएंगे, जैसे कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा। देख सकते हैं, देख सकते हैं Tally Course की पीडीएफ, यानी जितनी पीडीएफ मैंने यहाँ पे डाल के रखी सभी की सभी आप यहाँ पे बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। आपको एक रुपया तक पेमेंट नहीं करना है। देख सकते हैं इस तरीके से। अब मैं आपको एक पीडीएफ डाउनलोड करके दिखाता हूँ। जैसे मान लो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा हो, देख सकते हैं यहाँ पे computer नोट्स पीडीएफ है, ADCA computercourse की पीडीएफ। यदि आप इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रीड मोर, आपको सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, जैसे आप क्लिक करेंगे ना, क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमारा आर्टिकल इस तरीके से ओपन हो जाएगा। लेकिन दोस्तों डाउनलोड करने से पहले यदि आप बिल्कुल नए हो हमारी साइट पर, तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा इस तरीके से, देख सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ज्वाइन, टेलीग्राम ज्वाइन, तो आपको हमसे टेलीग्राम पर ज्वाइन हो लेना है, क्योंकि दोस्तों हम टेलीग्राम पर भी नोट्स वगैरह डालते रहते हैं, computer की अपडेट वगैरह डालते रहते हैं। तो आपको यहाँ पे ज्वाइन, ज्वाइन टेलीग्राम के ऊपर क्लिक करके हमसे जुड़ जाना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों मैं आपको, आपको क्या करना है, जैसे आपका आर्टिकल यहाँ पे ओपन होएगा आपको सिंपली नीचे जाना होगा। नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको सिंपली नीचे जाना, नीचे जाना, आपको यहाँ पे मिल जाएगा इस नोट्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है उसकी कंप्लीट आपको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे जाना इसको डाउनलोड करने के लिए। ठीक है, आप यहाँ पे देखेंगे इसका आपको प्रीव्यू भी मिल जाएगा, देख सकते हैं इस तरह से आपको नीचे जाना, नीचे जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे मिलेगा, देख ये देखिए डाउनलोड पीडीएफ नाउ, आपको इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों आप क्लिक करें ना, क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में जितनी भी जीमेल पड़ी होंगी वो आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। यदि आपके मोबाइल में एक जीमेल है तो, तो वहाँ पे आपको सिलेक्ट करके डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे ये ऑप्शन आता है कि आप किस जीमेल आईडी पे डाउनलोड करना चाहते हो। तो मेरे पास यहाँ पे, मेरे केस में यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे दस बारह जीमेल आईडी है मेरे मोबाइल में लॉगिन। तो मैं सिंपली अपनी जीमेल आईडी को सिलेक्ट करूँगा, इसके बाद ओके कर दूंगा। जैसे मैं ओके करूंगा देख सकते हैं मेरी जो भी ADCA computercourse की पीडीएफ होगी ना, इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो जाएगी। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों, ये मैंने खुद पीडीएफ बनाई है सही तरीके से। ठीक है, आप इसको एक बार चेक करें, उसके बाद कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट जरूर करें कि आपको ये पीडीएफ कैसी लगी है।
ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगी, देख सकते हैं इस तरीके सारी की सारी पीडीएफ आपको हिंदी लैंग्वेज में मिल जाएगी। ये देखिए अभी आप देखेंगे, ये देखिए आपको यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें मिल जाएगी, इंट्रोडक्शन आपको मिल जाएगा, कितने पेज पर कौन सी चीज़ है वो आपको मिल जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देख सकते हैं इस तरीके से इसका इंट्रोडक्शन पूरा आपको दिखाई दे जाएगा। ये देखिए पूरा का पूरा दिखाई देगा, 248 पेज की पीडीएफ मिल जाएगी। इसमें आपको ADCA computer course का पूरा कोर्स मिल जाएगा, सभी चीज़ों के बारे में बिल्कुल डिटेल्स में दोस्तों मैंने यहाँ पे समझाया गया है, ठीक है। तो आपको इसको कैसे डाउनलोड करना है, जैसे मान लो आप कंप्यूटर पर यूज कर रहे हो तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे जाएगा कंप्यूटर या लैपटॉप पर। यदि आप इसको मोबाइल पे ओपन किया है तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट, देख सकते हैं इस तरीके से आपको थ्री डॉट के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना और आपको यहाँ पे सॉरी यहाँ पे क्या हो गया, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके इस तरीके से और आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देख सकते हैं मैं आपको दिखा दूँ डाउनलोड का ऑप्शन, ऊपर जाना, ऊपर जाना यहाँ पे दिखाई देगा, देख सकते हैं डाउनलोड। आपको सिंपली डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इसी तरीके से आप किसी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो हमारी इस वेबसाइट पे जाके। अब मैं सिंपली इसको बैक कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है, मैं इसको उठा देता हूँ। अब दोस्तों मैं आपको समझाने वाला हूँ ADCA computer course की पूरी जानकारी के बारे में। दोस्तों आपने ये तो समझ लिया कि पीडीएफ हमें कैसे डाउनलोड करनी है ADCA computer course की। तो आइए दोस्तों अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ ADCA computer course की पूरी जानकारी के बारे में। लेकिन दोस्तों आपको वीडियो को स्किप कर करके नहीं देखना, वीडियो को बिल्कुल शुरू से लेकर एंड तक देखना है। यदि आप ADCA computer course की जानकारी के बारे में समझना चाहते हैं, ADCA course करना चाहते हैं, तो उससे पहले आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो आइए स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताने वाला हूँ ADCA computer course में आपको क्या-क्या सिखाया जाता है, आइए इसके बारे में पहले समझ लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ADCA computer course में आपको क्या-क्या सिखाया जाता है, आइए स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। नंबर वन, सबसे पहले दोस्तों आपको सिखाया जाएगा ADCA computer course में कंप्यूटर की बेसिक जानकारी, जैसे कंप्यूटर को चालू करना, बंद करना, सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना, अनइंस्टॉल करना, कॉपी करना, कट करना, पेस्ट करना, सॉफ्टवेयर को ओपन करना, क्लोज करना, इस तरीके से आपको बेसिक जानकारी सिखाई जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको सिखाया जाएगा एम एस नोटपैड के बारे में। नोटपैड में आपको टाइपिंग वगैरह सिखाई जाएगी, थोड़ी बहुत ऐसे करना, फॉन्ट ऐसे करना, ये करना, वो करना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको सिखाया जाएगा एम एस पेंट के बारे में। पेंट में आपको आप, जो भी आपका माउस होता है उसको आपको सही तरीके से चलाना आना चाहिए, ठीक है, यानी उसमें से आपको सिखाया जाएगा एम एस पेंट में, इसलिए आपको एम एस पेंट सिखाते हैं। एम एस पेंट सिखाने के बाद दोस्तों आपको सिखाया जाएगा M S word pad, sorry यहाँ पे वर्ड पैड आपको सिखाया जाएगा। वर्ड पैड में आपको थोड़ी बहुत यहाँ पे नॉलेज मिल जाएगी टाइपिंग के बारे में, ठीक है, किसी फॉन्ट को बोल्ड करना, इटैलिक करना, मोटा करना, तिरछा करना, इसके बारे में आपको उसमें कंप्लीट जानकारी मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिखाया जाएगा M S Word. M S Word में आपको बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। यदि आपको इन सब के बारे में सीखना तो आपको इसी चैनल पर आपको कंप्लीट वीडियो मिल जाएगा, ADCA computer course का पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आप हमारे इसी चैनल पर जाकर ADCA computer course सीख सकते हैं, ठीक है।
मान लो आपको एम एस वर्ड सिखाया जाएगा, उसके बाद आपको सिखाया जाएगा M S Excel, M S Excel के बाद आपको यहाँ पे सिखाया जाएगा एम एस पावर पॉइंट। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिखाया जा सकता है फोटोशॉप, ठीक है। फोटोशॉप में आपको फोटो कैसे बनाने, बैकग्राउंड कैसे करना, फोटोशॉप की पूरी जानकारी आपको सिखाई जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको पेज मेकर सिखाया जाएगा, आपको पेज कैसे बनाने हैं, कैसे क्या करना है। जैसे आपने देखा होगा जो भी आपके न्यूज़पेपर होते हैं, जो भी आपके अखबार होते हैं, वहाँ पे आपने छोटा सा यहाँ पे आर्टिकल इस तरीके से लिखा हुआ देखा होगा, बैनर सा बना हुआ, ठीक है। तो वहाँ पे किसी डॉक्टर के बारे में एडवर्टाइजमेंट वगैरह होता है तो वो आपको यहाँ पे सिखाया जाता है कि आपको कैसे बनाना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिखाया कोरल ड्रॉ। कोरल ड्रॉ में आपको कैसे बनाने, कार्ड कैसे बनाने, डिजाइन कोई भी कैसे बनानी, वो आपको वहाँ पे कंप्लीट जानकारी मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे और भी चीज़ें मैं आपको बताना भूल गया, जैसे इंग्लिश टाइपिंग आपको सिखाई जाएगी, आपको टाइपिंग कैसे करनी, हिंदी टाइपिंग आपको सिखाई जाएगी, वो आपको कैसे करनी है। उसके बाद दोस्तों आपको इंटरनेट की जानकारी सिखाई जाएगी। दोस्तों ये हो गया कंप्यूटर बेसिक। उसके बाद दोस्तों आपको किसी भी किसी किसी सेंटर पर सिखा देते हैं, जैसे कोडिंग वगैरह सिखा देते हैं, एच टी एम एल की जानकारी आपको सिखा देते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं किसी किसी सेंटर पर सिखाते हैं, हर कंप्यूटर सेंटर पर आपको ये जानकारी नहीं सिखाते कोडिंग वगैरह की। मैंने जो ADCA computer course किया था मुझे नहीं सिखाई गई थी, इसीलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके यहाँ पे ये हो गया, ठीक है, कंप्यूटर की बेसिक जानकारी हो गई है सारी। अब आपको सिखाया जाएगा Tally Course, ठीक है। अब Tally Course में आपको सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी, जैसे टैली थ्योरेटिकल चीज़ें सिखाई जाएंगी, उसके बाद आपको टैली प्रैक्टिकल भी सिखाया जाएगा, यानी कंप्यूटर पर आपको सॉफ्टवेयर पर टैली पर कैसे काम करना वो भी आपको सिखाया जाएगा। थ्योरेटिकल में दोस्तों आपको सिखाया जाएगा जनरल एंट्री के बारे में, लेजर कैसे बनाते हैं, तलपट कैसे बनाते हैं, फाइनल अकाउंट कैसे बनाते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिखाया जाएगा मानी प्रैक्टिकल में कि आपको सॉफ्टवेयर पर, टैली सॉफ्टवेयर पर कैसे काम करते हैं, कैसे इन्वेंट्री करनी है, कैसे आपको तलपट बनाना है, कैसे फाइनल अकाउंट बनाना है, कैसे आपको जनरल एंट्री का ट्रांजैक्शन करना है, कैसे नेट प्रॉफिट निकालना है, लॉस हुआ कि बैलेंस शीट कैसे आपको निकालनी है, सारी चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पे सिखाई जाएंगी। अभी आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं मिल रही होगी कि क्या होता है तलपट क्या होता है, ठीक है। लेकिन अब जब आप सीखेंगे ना तब आपको कंप्लीट जानकारी इसके बारे में सिखाई जाती है। उसके बाद दोस्तों आपके ये सीख लिया। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे हार्डवेयर वगैरह भी सिखाया जा सकता है, जैसे कंप्यूटर या लैपटॉप में विंडो कैसे इंस्टॉल करनी है, कैसे फॉर्मेट करनी है, ठीक है, रैम कैसे लगानी है, हार्ड डिस्क कैसे लगानी, इसके बारे में आपको सिखाया जा सकता है। किसी किसी सेंटर पर सिखाते हैं, किसी किसी सेंटर पर नहीं सिखाते। तो दोस्तों आपके कंप्लीट समझ में आ गया होगा ADCA computer course में आपको क्या क्या सिखाया जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं, आपने ये तो समझ लिया ADCA computer course में आपको क्या क्या सिखाया जाता है। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ ADCA computer course कितने समय का होता है, ADCA computer course करने के लिए आपको कितना टाइम देना होता है उसके बारे में समझ लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ADCA computer course करने के लिए आपको कम से कम एक ईयर का टाइम लगता है, एक साल का टाइम लगता ही लगता है।
उसके बाद दोस्तों डिपेंड करता है किसी भी सेंटर पर, किसी सेंटर पर इसको छः महीने में भी करा देते हैं, ठीक है, और किसी सेंटर पर एक साल का टाइम लगता है, तो किसी सेंटर पर इसको डेढ़ साल का भी टाइम लगता है। यानी कि सिंपल भाषा में दोस्तों मैं आपको समझाऊं तो सिक्स मंथ से लेकर के डेढ़ साल के अंदर आपको ADCA computer course सिखाया जाता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको अपनी ओपिनियन दूं तो मैं आपको बता दूं, एक साल वाला जो ADCA computer course होता है उसी को आप कर सकते हो, उसी में आपको कंप्लीट जानकारी दी जाती है। यदि आपको कोई भी कंप्यूटर सेंटर वाला है आपको सिक्स मंथ में ADCA computer course करा रहा तो आप समझ जाइए वो आपको जल्दी जल्दी करा देगा, आपको इतनी जानकारी नहीं मिल पाई। क्योंकि दोस्तों हमारा ADCA computer course होता है उसमें सिक्स मंथ तो आपको टैली सिखाई जाती है और सिक्स मंथ आपको कंप्यूटर की जो भी बेसिक चीज़ें होती है वो आपको सिखाई जाती हैं, यानी दोनों को मिलाकर के एक साल का कोर्स यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो आपके कंप्लीट समझ में आ गया होगा कि हमारा टेल जो हमारा ADCA computer course होता है कितने समय में सिखाया जाता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं ADCA computer course सीखने के लिए आपके पास योग्यता कितनी होनी चाहिए, आपको कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए, इसके बारे में कंप्लीट समय लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ADCA computer course करने के लिए आपके पास कम से कम ट्वेल्थ होनी चाहिए। यदि आपने बारहवीं पास कर लिए तो आप इस कोर्स को कर सकते हो। वैसे तो दोस्तों आप प्राइवेट सेंटर जो भी होते हैं, ठीक है, वहाँ पे जाकर के आप टेंथ से भी कर सकते हो, आपने हाई स्कूल पास कर लिए फिर भी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों जब आपने ट्वेल्थ पास किए तो आप अच्छे से ADCA course कर सकते हो। ट्वेल्थ से पहले आप ADCA course ना करें तो सही रहेगा, ठीक है। यदि आप नाइन्थ में कर लेते हो, हाई स्कूल में कर लेते हो तो इतना बेनिफिट नहीं मिलता, आपके भी अच्छे से समझ में नहीं आता। इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है, कम से कम बारहवीं के बाद ही ADCA course करना है। यदि आप ट्वेल्थ के बाद करेंगे तो सही तरीके से आप कर पाएंगे। तो आपके समझ में आ गया होगा ADCA course के लिए योग्यता क्या होती है। इसके लिए योग्यता तो वैसे कुछ नहीं होती, ठीक है। आपको नॉलेज है तो आप सिंपली शुरुआत में ही कर सकते हैं। मान लो आपने आठवीं पास किए, दसवीं पास किए तो आप कर सकते हैं। लेकिन कम से कम यदि आप ट्वेल्थ के बाद करें तो आप कहीं भी जाएंगे तो आप सही तरीके से जॉब कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों आपको कम से कम बारहवीं पास तो करनी ही करनी है। तो दोस्तों आपके ये भी कंप्लीट समझ में आ गया होगा। दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ ADCA course करने के लिए आपको कहां कहां जॉब मिलती है। यदि आप ADCA course कर लेते हो तो आप जॉब कहां कहां कर सकते हो, तो आइए इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको शुरुआत में बता ही दिया है ADCA computer course में आपको क्या-क्या सिखाया जाता है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ ADCA computer course में आपको कर लेते हो तो आपको जॉब कहाँ कहाँ मिलती है। देखो आप कहाँ कहाँ जॉब कर सकते हो, किसी भी ऑफिस में आप जॉब कर सकते हो, ऑफिस में जॉब कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप किसी भी मान लो कोई कंपनी वगैरह उसमें आप जॉब कर सकते हो, डाटा एंट्री की जॉब कर सकते हो, यानी आपको टाइपिंग वगैरह सिखाई जाती है ADCA course में, तो आप डाटा एंट्री की जॉब कर सकते हो।
उसके बाद दोस्तों आप कहीं पर भी जो भी D T, D T P सिखाया जाता है, नहीं आपको कोरल ड्रॉ सिखाया जाता है, तो आप कहीं सेंटर पर जाके कोई भी काम कर सकते हो, कोई भी कार्ड वगैरह बना सकते हो, इस तरीके से यहाँ पे काम कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप अकाउंटिंग की जॉब कर सकते हो, किसी भी कंपनी में जाके जो आपको टैली सिखाई जाती है ना, उसके लिए आपको अकाउंटिंग की जॉब भी कर सकते हो। यदि आप जॉब नहीं करना चाहते हो, आप खुद का भी काम कर सकते हो। आप जनसेवा केंद्र खुद की खोल के और वहाँ पे आप काम कर सकते हो, सारी चीज़ें बना सकते हो, आय प्रमाण पत्र, जात वगैरह, ऑनलाइन फॉर्म वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपको ADCA कोर्स में सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। मान लो उसके बाद आप खुद का यहाँ पे कोई भी सेंटर खोल के खुद को यहाँ पे स्टडी करवा सकते हो, पढ़ाई एजुकेशन दे सकते हो, लोगों को सिखा सकते हो, ये भी आप कर सकते हो। तो ADCA कोर्स करने के बाद बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं, यदि आप कर लेते हो तो आपको सारी चीज़ यहाँ पे बताई जाती है, तो आप यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे जॉब कर सकते हो। दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ ADCA कोर्स करने के लिए आपको कितनी फीस देनी होती है, ADCA कोर्स आप कितनी फीस दे के कर सकते हो। तो आइए इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। दोस्तों फीस की बात करें तो इस सेंटर के ऊपर डिपेंड रहता है, आप किस एरिया से हो, कौन से सेंटर पर जा रहे हो, वहाँ पे कितना चार्ज लग रहा है। वैसे मैं नॉर्मल बात करूँ तो ADCA कोर्स हमारा शुरुआत पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में ADCA कोर्स कराया जाता है। आपको पाँच हज़ार भी लग, लग सकते हैं, दस हज़ार भी लग सकते हैं, आठ हज़ार भी लग सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो मैंने ADCA कोर्स किया था, मेरे यहाँ पे छः हज़ार में कंप्लीट ADCA कोर्स हो गया था। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बता दिया, सेंटर के ऊपर डिपेंड करेगा आप किस सेंटर पर जा रहे हो, वहाँ पे कितना चार्ज लगता है ADCA कोर्स का, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं। और ये भी दोस्तों डिपेंड कर सकता है कि जहाँ पर आप ADCA computer course सीखने जा रहे हैं वहाँ पे आपको ADCA computer course में क्या क्या चीज़ें सिखाई जा रही हैं। यदि आप जो मैंने आपको शुरुआत में बताई तो ADCA कोर्स में आपको ये सिखाया जाएगा, यदि आप उससे ज़्यादा सिखाई जा रही है तो हो सकता है इससे ज़्यादा ही पैसा लग सकता है, तो सेंटर के ऊपर डिपेंड कर सकता है। वैसे मैंने आपको नॉर्मल बता दिया पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में ADCA computer course आपका कंप्लीट हो ही जाता है। दोस्तों मैंने बहुत सारे ऐसे कंप्यूटर सेंटर देखे जो आपको ADCA computer course तो कराते ही हैं, उसके साथ में आपको ट्रिपल सी कोर्स भी करा देते हैं, तो उनका चार्ज थोड़ा बहुत बढ़ सकता है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों आपका कंप्लीट समझ में आ गया होगा ADCA computer course की कितनी फीस रहती है। दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूं ADCA computer course करने के बाद आपकी सैलरी कितनी रहती है। तो आइए इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। देखो दोस्तों, यदि आप किसी भी प्राइवेट कंपनी में जाते हो तो आपको शुरुआत में पंद्रह हज़ार से लेकर बीस हज़ार के बीच में सैलरी मिल जाती है ADCA कोर्स करने के बाद। जैसे आप अलग-अलग फील्ड में यहाँ पे काम कर सकते हैं, अकाउंट की जॉब कर सकते हैं, डाटा एंट्री की जॉब कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि आपको जॉब कहाँ कहाँ मिलती है। जैसी आपकी जॉब रहेगी उसी हिसाब से आपकी सैलरी रहेगी। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं, जब बिल्कुल फ्रेशर हैं, आपने पहले कभी काम नहीं किया है, तो आपकी शुरुआत है पंद्रह हज़ार से लेके बीस हज़ार के बीच में सैलरी होने वाली है। उसके बाद दोस्तों आप जैसे जैसे आपको नॉलेज होती जाएगी उसके बाद आपको तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार इस तरह से आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी। तो आपके ये भी चीज़ समझ में आ गई होगी ADCA कोर्स करने के बाद आपको कितनी सैलरी मिलती है। ADCA computer course की मैंने आपको पूरी जानकारी बता दी। फिर भी यदि आपको डाउट है, आपके कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई तो आप नीचे कमेंट कीजिए, उसका मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। यदि आपको दोस्तों वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके ADCA computer course की। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको कंप्लीट समझ में आ गया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए जय हिंद।